लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें कि मुझ रहे हैं चरागे दैरो हरम दिल जलाओ के रौशनी कम है कि लेटेस्ट वेटेस्ट अल्टे सब्सक्राइब के लिएड़ येवां उने कि लाई आएट अब्लाओ तेस्टा Tuesday कर दो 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 कर हुआ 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 है कि यह स्कुलीज भागवद घीता है आपके पास जी हम दीचे कि धर्म कर्म के कुछ और किताबे हो आपके पास तो दिखाइए जी अभी लाइए कि अपके इधे आपके लाइएए एया नाव जड़ाएँ नाव तो दो आपके लाएजे जी अपके हुआ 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 है अरे रेहना, सुबह सुबह कहा गई थी बेटी सालगरा मुभारक हो अमी जान, आप तरी तूफा लेने गई थी मेरी सालगरा हमेशा तुम्हे याद रहती है और अपने हर बार भूर जाती हो वो तो मेरा फर्ज है अमी जान तुम्हारे सारे फर्ज मेरे लिए है, अपने लिए कोई फर्ज नहीं आप है तो मैं हूँ अल्ला तुम्हे हमेशा खुश रखे बेटी अई वी हमेशा वावाड़ी जल्दी नहीं है अचया चर्ड़ी जल्दी नहीं है अचया जल्दी चलिया चलिया कर दो कर दो बुमें इव पंडित जी यह मुल्ली उल्ली अंदर रखे कम बैक इन सब रखे कम बैक मैं वापीस आओ लेकिन मैं वफास क्यों हूँ ने तो के यह सब तुमारा बाप लेगे दाया ए अंचोनिया हमार पुझ्य पिता जी का नाम मत लिया लेकिन अच्छा नहों हुई कि यहो प्यात उत्या कर लेकिन अच्छा बाद करिया हुई आजी लेता कि यह चाहिए जाओ लेता कि वाह भीन डरत जीकिन अखे कि आ. मैं प्रीडरी बाद प्याओत ने भीग्दी। आ. भीज़ां चाहिए आ. तुम कहते हो कि शीडियों पर से गिर पड़ी इससे पूछा तुम कुछ बताती हैं नहीं डॉक्तर और वक्यों से जुट बोलने पर केस बिगड़ भी सकता है इन्होंने त्छी की कहा था डॉक्तर साहब तुम अपने घर वाले से मार खाकर महले वाले से छुपा सकती हो मैंकर डॉक्तर से ही छुपाना चाहिए मुझसे भूल होगी डॉक्तर साब तलकुछ ज्यादा पी देंगी जितनी पीकर तुम्हारा हात और अरट पर उड़ता है अपने अपने तुम्हारे अपने लिए भी अच्छा नहीं है यह दवा लेलो परस फिया जाने घंके तो बाल्ती लया? बाल्ती? आहां बाल्ती दवा के लिए बाठ लिए आहां ओई Are you? वशिर्मिया तुम जी हां सलमा आदाब आदाब आओ बेटा आदाब करो बेटे आदाब मेरा फर्जन रह्मान अरे कितना बड़ा हो गया छोटा था तब देखा था रहिस्मिया चाय लेकर आओ और सुनाओ वशिर्मिया यहां कैसे आना हुआ यू है रह्मान इंट्रिवी देने आ रहा था मैंने सोचा मैं भी इसके साथ दो-चार दिन घूल पिराऊं इसी बाहने तुमसे भी मुलाकात हो जाएगी रहाना कहा है सुना है डॉक्टर हो गई है हाँ आप लोगों के दुवास से दवाखाना चला रही वो तो हम दोनों में से किशी को भी नहीं पहचान पाएगी हाँ बहुत छोटी थी जब तुम लोगों के आना जाना था चश्मी बद्धूर बेटी यह बशिर मिया है और यह इनके साबजात है रह्मान आदब आदब बहुत छोटी सी थी जब इन्होंने तुम्हें और तुमने इनको देखा था आप लोगों अम्मी जान से बाते कीजिए मैं अभी आती हूँ अच्छा अम्मी खुदा हाफिस खुदा बड़ी फर्मबरदार बच्ची है चश्मी बद दूर किन साय तुम लोग आड़ी किन साय तुम लोग ठरो बदाताए बताओना भई ठरेगा भी क्यारा महना उन्नीश दिन पहले एक दिन सुभा पाज बज के पच्चीस मिनिट और पास सेकंड पर एक जोद्पुर के महल में से तीन डिसन्ट आदमी हमारे जैसे इस जंबो जट में बैटके निकला मिस्टर हम लोग का आज तक रिकॉर्ड है छे दिन से ज्यादा कई पढ़ने ही रुका क्यों यह जो हमारा साव है उसको इधर से उधर जाने का बीमारी है बीमारी तो लच कर आओ मेरे डक्टर का पास डॉक्टर के पास अरे अगर कोई डॉक्टर इसका इलाज करेंगा न तो वो खुद बीमार पड़े जागा एंथनी हाँ आया ताब ओके मिस्टर गुट नाइट अरे में मान चले गए हाँ बेटा बहुत देर पहले आये थे रहमानी इंटर्वी के लिए आया है तो मैंने कह दिया अगर नौकरी मिल जाए तो यहीं आग कर रहे जाए कहा मकान धू तुम खाना लगवा हूँ मैं नमाज पर करा दिया है रही समया खाना लगा हूँ अधा अधा कि अधा पैदे उसी खाज में चलावा थैर अधागी कब से पानी मुनता तुम उतको पानी क्यों नहीं देले शाब के काथि एक बूस पानी मुनता जेभा अरे अकल का दुश् पानी कर चाहराग पीएंगा साफ तो बूस दिंजरस में यह यह ज़्यादा मुश्कन पूचा था है तुम दारे ठाव है तुम दारे तरफ से आपनी तफेरत दवा खाली थै आपनी हाँ डॉक्टर साहिबाक खाली थी दवा खाने जाती हो तो मरीजों की फिक्र घर आती हो तो मा की फिक्र, कुछ अपनी भी फिक्र है तुम्हे, मेरी फिक्र आप जो करती है आज कल मुझे सच मुछ तुम्हारी फिक्र होने लिगी पेटी, यह बश्रमिया अम्मी जान, मैं शादी नहीं करूँगी यह तुम्हारा फैसला है, यह तालने का बहना अमी जान, मैंने आज तक जिंदगी में आपकी हर बात खुशी से मानी है और मानूगी, क्या आप को ऐसा फैसला करना पसंद करेंगी जिसे मानने के लिए मैं अपने आपको बेबस महसूस करूँ नहीं बेटी, मैं ऐसा कभी नहीं चाहूँगी मगर शादी के बारे में तुम्हारे रववई को देखकर मुझे ठर लगता है कर यह मत अमी जान, मैं जब भी शादी करूँगी जहां आप कहेंगी, जिससे आप कहेंगी, उसी से करूँगी पुझे यकिन है, मैंजी, मकर कब इसकी अम्मी दिल की मरीज हो, जिसके सर पे अबबा का साया ना हो उसके लिए फैसला करना बहुत है मिश्किल हमी जान अल्ला, ऐसी रूस सब को दे इसके लिए बहुत है हरी तुन गाले र्याकुल मान बहुत है हरी तुन गाले र्याकुल मन बहुत है हर का नाम सदा सुकताई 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 हरी तुन गाले याकुल मन बहुत है हरी तुन गाले याकुल मन बहुत है कि रहां यहाद, कि झाया शुवा है आपका नाम क्या है? मेरा नाम? मजुमदार, भटिक मजुमदार ओ, भटिक मजुमदार दादा, यह अमारा ज़े जम्बो जेट है ना और हम दोनो एक सूर में बोलता है क्या समझा? नहीं समझा नहीं समझा? इसको अगर कुछ होता ना तो अपने को भी कुछ होता है कलिपथी, you understand? कलिपथी आच्छा चलता है कौन है? किससे बात कर रहे है? कोई शामनी को नाया कर रहे है और उसका है डाज़वार मैं समझाले मकार में रहती मारा साब गाना मुझे बहुत पसंद आया उनसे क्या देना? हमारह साब का गाना आपको भूत पसंद आहा है मैं साब? हाँ बहुत पसंद आया क्लासिकल पकाणा हााा तुमसे जो कहा है कह देना बस ओकी ओकी मिल्टा ओकी साहब साहब सामने आले मकान में एक मेम साहब रहता है उनको आपका गाना भूत पसंदाया साहब इस दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं थनी जो दर्द से वाकित नहीं लेकिन फिर भी वो किसी का दर्द देखकर या सुनकर रस्मन तारिफ जरूर करते हैं जी नहीं, ऐसी कोई बात ही आप? वहाव कीजेगा, बिना दस्तक दियंदर चलिया हैं वगर जो कुछ भी इसमें कहा, वो मैंने कहा था और जो मैंने कहा वो सचे यह देवी सामने वाले मकान में रहती हैं हाँ साब इंटर्व्यू देने जा रहा था, सोचा आपके दीदार करता चलू अगर नौकरी ना मिली, तो मुझे कोशियेगा मत और अगर मिल गई, तो मेरे यकीन की दाद देंगी आप प्रेमान सहाब, आपको नौकरी आपके काबलियत से मिलेगी, मेरे दीदार से नहीं मिस रहाना, अगर काबलियत से ही सब कुछ होता, तो खुदा और उसके करिश्मों को कौन मानता क्या मतलब है आपका, क्या मैं खुदा का करिश्मा हूँ वैसे तो हर इंसान खुदा का करिश्मा है, मगर मेरे लिए आपका दीदार भी करिश्मा साबित हो सकता है खुदा हाफिस खुदा हाफिस खुदा हाफिस खुदा करिया आपको नौकरी मिल जाए शुक्रिया अरे, तुम्हें तो छीक में हुए दीद? नहीं, डॉक्टर साब अच्छा लेट जो तुम जब तो शराब पीना छोड़ो की नहीं दवाए क्या खाक असर करेंगी? शराब तो मैंने मुद्द हुई छोड़ दी, डॉक्टर साब कल से अभी तक पी ही नहीं आजाओ, दर्वादा खुला है ज़रा पानी भिला दो अच्छा साब सलमा आपा, मिठाई खाओ, रह्मान को नोकरी मिल गई खुदा का लाख लाख शुक्र है रह्मान बेटे, कली सामान लेकर आजाना नहीं पुपिजान, अभी तो अभ्बा के साथ जा रहा हूँ दस दिन के बाद जॉइन करना है, तब आउँगा जब भी है, तुम्हारे इधर है नोकरी पर जाने से पहले आपकी दुआएं लेकर ही जाऊँगा मेरी दुआएं तो हमेशा तुम लोगों की साथ है, बेटे रहाना कहा है? अपने कमरे में कुछ पढ़ रही है मैं उसे खुशकबरी देकर आता हूँ जाओ बेटे रह्मान अब तुम्हारे सुपुर्दे सलमा आपा फिक्र मत करो मेरे लिए यसी रहाना वैसे रह्मान जो मुनासिब समझो कर लेना मुझसे कहने पूछने की को जुगती कमीन अरे, रह्मान साब आप? दीजिए मिठाई काईए और मेरे यकीन की दाद दीजिए मेरे यकीन की दाद नहीं देंगे अब लग जाने पर भी तुक्का तीर नहीं हो जाता रह्मान का लगने वाली चीज़ को तीर ही कहा जाएगा मिस्रेहाणा काश, आप अपने आपको मेरी नजर से देखती है तीसरी मुलाकात में नजर तक पहुच गए हैं आप, दिल तक पहुचने में ज़्यादा देर नहीं लेगी रफतार काफी तेज है आपकी मन्जिल अगर खूबसूरत हो, तो रफतार में तेजी आ ही जाती है कब जोएन कर रहे हैं आप, जब सिन बाद अभी चलता हूँ देर हो रोंगा, खुदा हापिस खुदा हापिस खुदा हापिस ख्यूदा खुदा खुदा प्लिए स्देश है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तर्द का भी जवाब हूं किसी को जिंदगी बनकर जगाए रखता है और किसी को थपक्या दे कर सुला देता है किसी को जवाइ लिए भाइए जवाइए रखता है कि यह अन्टोनिया मालिक भीना खाइस हो गया लन साप स्वया नहीं पिके बेखोश हो गया हां साप को नीन कहा आता है कि यह भगवान मालिक के रक्षा करिया है कि यह अन्टोनिया अरे खड़े खड़े का सोता थो वह जूता खोला आत्मु धोकर खाना खाला नहीं पंडल हम खाना नहीं खाएगा तुम खाला कि यह भूल बाला कि यह अन्टोन खर स्वया प्रोफश है कि यह जजिए कि रज़ तुम और कि यह अन्टोन खेख़े कि यह गूण हुआ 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 है भोराई मजमाती भोराई मजमाती बोरा ही मदमाती पंची चहके बन-बन में पंची चहके बन-बन में बोरा ही मदमाती पंची चहके बन-बन में गुन-गुन पमन गाती बोरा ही मदमाती बोराई मजुमाती बोराई एंथनी, कैसे तुम्हारे साथ? अच्छे है, बहुत अच्छे है बोराई नहीं मेंसाब, मेंसाब आप अंदर नही जाना को सकता अमरा साबने आपको मना किया मेंसाब मेंसाब, मेंसाब आपको अंदर नहीं जाना किया मेंसाब हलो दोक्तर रियानत रॉंग नंबर मैं कब तक लेटर रहूं, दोक्तर साब तुम जाकर वही दवा लेलू कल फिर आना जी पंडेत पानी लाओ एंथनी यस साब हमें कितने दिन हो यहां आय हुए सादिन साब साद साद कल सुबह हम यहां से चलेंगे सामान बांध लो अच्छ इतना देल लगाता सामान लाने के लिए तकलू कभी कहा जा पानी लावा, कभी कहा जा यह ना वा और फिर बोले तकलू अच्छला उती हाँ सादिनी बोलू तो चपन इतना वblesशा तकलू ने वलो तकलू बोलू तक्लू ने वलो गन्जे अभी अप्त्न इप्त्न आपंझी आपजी चल चल लाव अब करके लाव तू रखा समन्च आप यहां मालिक के नजिक नजिक दखी वाली, वाली, आपकिक नकाल यापना तराद ओकल! कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जिन्दगी के गम भुलाने के लिए शराब का सहारा मैंने ले लिया बेखुदी में दूब जाने के लिये शराब का सहारा मैंने ले लिया बेखुदी में ले लिया नीते दिन कुछ इस तरह यादा गए नीते दिन कुछ इस तरह यादा गए मेरी आओं में अंधेरे चा गए इन अंधेरों को हटाने के लिये शराब का सहारा मैंने ले लिया शराब का सहारा मैंने लिया कब तलातीं दर्वतर हिरतार हूँ कब तलातीं दर्वतर किरतार हूँ मैं सुकून दिल की खातिल क्या करूँ हाद सकमों की पुझाने के लिये शराब का सहारा मैंने लिया शराब का सहारा मैंने लिया मुझे को ले दोगे न मेरे गम कही मुझे को ले दोगे न मेरे गम कही खुट ठेजाए न मेरा गम कही अपनी हस्ती को मिटाने के लिया शराब का सहारा मैंने लिया शराब का सहारा मैंने लिया शराब का सहारा मैंने लिया शराब का सहार एंथनी? जी मैंसअब सहार सामान गाड़ी पर क्यों रखा है मैंसअब हमारे साब का तवियद नहीं वो कल रात को यहांसे जाने के लिए बोलता होता लेकिन अभी तक उठा नहीं है मैम तवियत खराब है तो किसी डॉक्टर को क्यों नहीं दिखाया चे मैम साब जो आदमी सुषाइट करने का अपना खुद का जान लेने का फैसला खेला है उसका कोई डॉक्टर क्या इलाज करेंगा मैं साब मैं देखती है सुरी मैम साब साब ने आपको अंदर आने के लिए मना किये लाएं कि अधिनी येस में साब तुम्हारे साब कुछ तो बहुत तेज बुखार है मिस्टर मागंदर बैग लाएं तुम्हारे साब बहुत चरह पीते हैं गया हा मैं साब रोज का एक बॉटल तुम्हारे क्यों नहीं करते हैं रोकते तो नहीं है रोकने से मैं साब वो रोने लगता है जहर खाने का धंकी देता है मैं साब तुम्हारे साब प्रवाद देता है तुम्हारे साब प्रवाद प्रवाद लेखा जाए है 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 जाम मुझेट येश यह लो एक अप्सूल दिन में चार बार और यह मिक्चार दिन में दो बार खाने से पाई लें समझा हाँ दादा आपका पैसे किना पैसा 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 नहीं नहीं डाक्टर सब पैसे नहीं बोला अच्छे यह आपके पास रुखा हम आता अभी मैं आकर देख लूगी ओके है इंतनी दवा ले लिए हम इम साब लेकिन हमारा साब दवाई नहीं पीएंगा क्यों क्यों नहीं पीएंगे आप अगर हमार साब चलता होता तो अच्छा होता मिम साब हम अगर जाकर साब को दवाई देंगा तो फेक डालेंगा गुस्सा करेंगा गाली देंगा हमको बलेंगा गेट आउट आप हमार साब चलो न मिम साब अच्छा चलो चलो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मेटे रही एंथोनी एक लस पानी लेओ अ कि दर्द हो रहा है आप डॉक्टर है क्या जी मैं डॉक्टर हूँ और आप मरीज मैं जो कहूंगी सुनना पड़ेगा मानना पड़ेगा करना पड़ेगा पानी में साब लीजी एक एपसुल खा लीजी यूवल फिल बैटर और यह मिक्स्चर दपहर में खाने से पहले और रात में खाने से पहले जल्दे कीजी मेरे पास वत बहुत कम है मैं दवा नहीं खाता क्यों मैं जानता हूँ मेरी पीमारी लाई इलाज है मेरे मर्स की कोई दवा नहीं है है हर मर्स की दवा है हर बीमारी का इलाज है आपके पास जी हाँ मेरे पास लीजे से मुह में डालिए और पानी पिलीजे लीजे सुबा से तो काफी कम बुखार है यह मिक्टर पिलीजेगा मैं शाम को फिराऊंगी एंथनी डॉक्टर साब की फीस देदो फीस देने वाले दवा खाने में बहुत से मरीज़ आते हैं आप अच्छे हो जाएए, फीस देने लोगी एंथनी, समाव तरवाकर अंदर रखा देना क्योंकि तुम्हारे साहब तो कम से कम चार दिल कहीं जानी पाएंगी मैं साहब, हमारा साहब हीरा है हीरा मैं साहब यह हीरे के पर भूत मिट्टी जमावा मैं साहब और अबिरना, आप यह मिट्टी को निकालेगा तो आपको खरा हीरा नजर आएगा मैं साहब क्या पता हीरे आप रखने वाली नजर ही नहों मेरे पास मैं साहब आपके पास नजर है आपके पास दिल है आप हमारे सापका जान बचा सकता है मेंसा, आप बचा सकता है मेंसा, हम आपके पाउ बचा लो, क्या तरह रहे हैं, मुझे दावाखानी नहीं छोड़ोगे, चलो, अरे आप, आप का बाई, बस आ ही रहा हूं, स्टेशन से सीधा आया हूं, अभी तक घर पर भी नहीं गया, क आपकी अम्मी ने तो इजाज़त दे दी है घर पे रहने, सोचा आप से भी पूछ लूँ, कहीं आपको कोई इतराज ना हो, मुझे कोई इतराज ने रह्मान साब, मैं चाहता था, क्या चाहते थे आप, यही के आपके घर में दाखिल होने से पहले, आपके दिल की कैफियत जाननू तो अच्छा है, मेरे दिल की कैफियत बिल्कुल सही है, सेहत मन्द है, प्लड पेशर बिल्कुल ठीक है, किसी और किसम की कोशिकार नहीं, आप मेरा मज़ाक उड़ा रही ह रह्मान सहब, यह दवा खाना है, यहां हर बात मर्ज और इलाज के तालुख से ही होती है, मतलब आप से कुछ मांगना हो, तो बिमार बन कर ही मांगना होगा जी नहीं, मेरे पास दवाओं के अलावा और कुछ है ही नहीं, और दवाएं भी सिर्फ वहीं, जो दिल, रूप और दिमाग को छोड़कर जिसम के बाके ही सबरकारगर होती है खुदा हाफिस खुदा हाफिस खुदा है और भी खुदा हाफिस आपका फीज देने के लिए रुका है आप अपनी फीज ले लिजे, मुझे यहां से जाना है एंथोनी, एक गिलास पानी और एक खाली गिलास लेओ आप अपनी फीज ले लिजे, मैं दवा नहीं पिऊंगा दवा नहीं पिऊंगे तो आप अच्छे नहीं होंगे और अच्छे नहीं होंगे, तो नहीं मैं अपनी फीज लूगी तो आपके यहां से जाने दूगी अच्छी जबरदस्ती है हाँ है, क्या किया जाए लिजे मगर मैं अच्छा भेला हूँ आप अच्छे भी है और भले भी है मगर आपके तब अच्छी नहीं है लिजे भी दीजे लिजे हुँ हुँ एंथिनी खाली बोत ने खरीदने वाले सड़पर खड़ो आवाज है हाँ आप गाली से सामान उतारने के लिए क्या दीजिए, क्योंकि कम से कम एक खता तो आप सफर कर नहीं सकते एंथनी, जी साफ, गाली से सामान उतार जो अब आओ, पंदित हरी परसाद, आब अठें जड़ी, का वाजा? आज बर्त तु बर्त खुश है आज, आबर मालीक आज बहुत कुद मा लावा लावा सावाज लावा आज, आज अज़ाना, इस अजला इप दो तु आज़ाना, साफ आज बर्त खुश्रे लानाकर आज़ाभानुआ, का बर्त खुश्रे लावाज लाव क्या हक है आपको इस तरह मेरे जिन्दगी में दखिल देने का, कौन है आप, मैं एक डॉक्टर हूँ, अपनी नजरों के सामने आपको जहर नहीं पीने दूँ कि जहर मेरे जिन्दगी बन चुका है, मैं इसी के साहरे तो जीता हूँ, यह आपका वहम है, मैं नहीं जानती आपको क्या गम है, किस बात का गम है, लेकिन इतना जरूर जानती हूँ, कि कोई भी गम ऐसानी जिसे इनसान बरदाश ना कर सके, बरदाश करने के लिए ही तो पी उ जाते हैं, आप तो काफी कुछ जानती हैं मेरे बारों मिरीच के बारे ही हम जनना ड्क्टर का फार्ज है, कि क्या आपकी दवाई है मुझे खोया हूँ खुझोम दे सकती हैं है आपके पास तूटे हुए दिल का कोई इलाज है कोई ट्रीटमेंट जो तनहाई के दर्द की कड़वाहक को मिठास में बदल दे एक डॉक्टर के पास इन बीमार्यों की कोई दवा नहीं है मगर एक इंसान के पास है लेकिन कोई भी इंसान उस वक तक आपके कोई मदब नहीं कर सकता जब तक उसे यह मालूम नहीं हो कि आप इपना सुकून कहा खोया था आपको दिल किस ने तोड़ा था और यह तनहाई जिससे आप डरते हैं भागते हैं किसकी दिये किसे को भी यह सब बताकर जो कुछ मुझे उससे मिलेगा तो दया होगी रहम होगा जो मुझे नहीं चाहिए आप जा सकते हैं गुड़नाइट आज की रात आप शराब नहीं पीएगे गुड़नाइट जया होगा जाओ जी बात पाकते हैं चिएुप ऐढ आँ पूलवैज नहीं कि भीएर टेशने Architecture प्रेहाना, जी अम्मी जान, आज पहली बार तुमने मेरे सवाल का जवाव गलत दिया, मैंने पुछा तुम कहां जा रही हो, तुमने कहां भी आती हो, और फिर ये सोने का लिपास पेंट कर भी है, आयला, दर असल बात यह हुए अम्मी जान, सानुनाले मकान में नए किराद जार आये हुए हैं, वो बहुत बीमार हैं, उपर से देखा, बीमारी कहलत में शराब पी रहे हैं, उन्ही मना करने गई थी, कपनों का ख्याल ही नहीं रहा, और जल्दबाजी में आपको गलत जवाब दे गए, बेटी, मेरी समझ में नहीं आता, तुम्हारे अंदर जो ने ना धुडे तो है शाम। ने ना धुडे तो है शाम। अब आर नहीं कचुकाम। अब आर नहीं कचुकाम। मुझे आर ना धुडे तो है शाम। मैं ना धुडे तो है शाम। मैं ना धुडे तो है शाम। मैं यहीं कचुकाम। यहीं कचुकाम। यहीं कचुकाम। यहीं कचुकाम। जाना तो जाये बाइब ना तो बैटिये। अरे रमान तुम अभी तक गय नहीं। देर नहीं हो जाएगी। बस जा ही रहा हूँ भूपिजान गुद मोर्निंग डक्टर गुद मॉर्निंग खुदा अफिर मिजान खुदा मेंसाफ मेंसाफ आज हम और हमारा जम्बो जट एक दब खुशे मेंसाफ हाँ मेंसाफ हमारे साफ का तबियत बिलकुल ठीक हो गया मेंसाफ वो बुद गुट मेंड मुए है अच्छा हाँ मेंसाफ रापको रातको वो बिलकुल शराब नहीं पिया मेंसाफ आप अंदर जा की देखो लो उनको अभी नहीं शाम काँगो अच्छा में साब, ओके मिस्टर फटी? आपके साम उजयत आज के रात आप शराबbour नहीए आज के रात आप शराब नहींगी आज के रात शराब नहींगी आज रात अफश्राब नहीं बीएगे आईये मैं आपके ही बारे में सोच आप यही ना कि जबरदस्की करने वाली दुबारा ना आये तो अच्छा है ची नहीं सोच रहा था आजाये तो अच्छा है चल्दी आजाये तो बहुत अच्छा है तब तो आपको मेरा शुक्रिया आदा करना चाहिए आपने सोचा और मैं आ गई शुक्रिया आपको नबस देखू आज तो वो खार बिल्कुल नहीं है जी झाल करते कर दोल्दी आपको पत्रो अच्छा है तो एह तो आपको युक्रिया रहाईग गिलास मगवाँ, पिएंगे? जे नहीं थोड़ी दिर बाद? जे नहीं कल पर सू? वहाँ छे, आच, दस दिन बाद? जे नहीं छे, आच, दस में नहीं बाद? बिलकुल नहीं फिर सोच लिजी एक बाद सोच लिया शराब नहीं फिएंगे आप? जे नहीं एंथिनी, तो कुड़े उठा कर फर्श साफ कर दो कमाले, जिब बीमार थे, तो फिस की रट लगा हुए थे और अब जब अच्छे हो गए, तो फिस का नाम ही नहीं लेते कितनी फिस है आपकी? सवाल घलत है आपका जी? जी, कितनी फिस है मत पूछे, पूछे क्या फिस है? अच्छा, क्या फिस लेंगे आप? 24 घंटों में से सिर्फ दो घंटे, जब तक आप यहां रहेंगे ये फिस आप लेंगी या देंगी? लोंगी लेकिन ये फिस तो बहुत कम है अब इत बूरी कहां बताई? इन दो घंटों में आपको मुझे गाना सिखाना पड़े आप, आप मुझे गाना सिखेंगी? तब से आजाओ? तब से आपका दिन चाहिए? कल शाम से कला है कला है झाल वाल अपने सुरों में मेरे सुरों को बचा लो अपने सुरों में मेरे सुरों को बचा लो ये गीर हमर हो जाए अपने सुरों में मेरे सुरों को बचा लो ये जी हमर हो जाएं जाल दिले साथों के ऐसे सजाओं ये जी हमर हो जाएं ये जी हमर हो जाएं अपने सुरों में तेरे सुरों को बचा लूँ जादू जागे सुरसर घम का आशाओं का रूप खिले जादू जागे जादू जागे सुरसर घम का आशाओं का रूप खिले दो मैं दोने सुख सतनों की कर शीकर रूप खिले अंसंगी को जीवन नीच बना लो अंसंगी को जीवन नीच बना लो यही हमर हो जाए यही हमर हो जाए अपने सुरा में मेरे सुरा को बचा लूँ चूम उठे ये सांज की बेला जो उठे आंज की बेला रसकी बुढ़े बरसा लिखे मल के जीवन बढ़िया तैसी कलिया बिख्रा सावन के तुम सारे रंग चुरा लो यही हमर हो जाए यही हमर हो जाए अत्मे सुरो में मेरे सुरो को बचा लू धीनी धीनी ले पर या फुल तड़कन को भी काने दो धीनी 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 रह पर या फुल तड़कन को भी काने दो आज मिलन के आंगन में तुम मुझी आगा हो जाने हो मन के द्वादे बीद के दीद जला लो यही हमर हो जाए यही हमर हो जाए जिस इंसान के खातिर तुमने जिन्दी में पहली बार अपनी मा से छूट बोला उस इंसान के लिए तुमारे दिल में क्या जगे है कौन सी जगे है उमीद है इस सवाल का तुम जवाब सही दोगी अमीजान मैंने आपसे जूर बोला उसके लिए मौफी चाहती हूं अइंद कभी नहीं बोलूँगी जवाब अधूरा है रेहाना पूरा करने की हिम्मत मुझ में नहीं है अमीजान आप मेरी माहें जो कुछ में नहीं कह पा रही हूं आप खुट समझ सकती है रेहाना तुम एक अॉरत हो बूसल्मान हो तुम्हारी मा दिल की मरीज है तुम्हारे सरप या आपबा का साया नहीं है यह बाते तुम्हें कभी नहीं भूलनी जाए नहीं भूली अमी जान और भूलूँगी भीले तो मैं उम्मीद रखू, तुम उसे कभी नहीं मिलोगी आप से जूट बोलकर ये चुपाकर कभी नहीं मिलोगी तो मैं जाद़ मोगी नहीं मिलोगी वे चुपाकर कभी नहीं मिलोगी प्राद के वे असायओ भी अच्च जबाद के वे खूवी नहीं मिलोगी बेटी, अपनी मा का ख्याल उतना, उसका कहा मानना, अगर मुश्किल हो, नामुकिन हो, तो भी मालने ला, दिल की मारीज है, अब बेवा हो जाएगी, उसका दिल ना प्यूखाना बेटी, जी अपजान कर दो कर दो मालने ला, जय हो जिल कहा हो जाएगी, जी अपरत हो, जी अपनी हो, भी मारा इल करेंगी, जी अां मुशर ते ला गाराण प्यूखाना, जैं, उने सकाना बेटी, ग itselfे, ज利 के दिल रहे हो, जी पहे।, थे जी ए плту activity से भी मारीज हो, वे शिल Esto로 भी मारे ख्यूए अम्मी जान क्या है बेटी बेटी, मुझे खुशी है तुम्हे मेरी बाते और अपना बादा दोनों याद रहे आखरी बार मिलना चाहती है अम्मी जान इजास्थ है 음साफिरों के मनसील अलग अलगो उन्हे एस सफर में कभी नहीं मिलना चाहिए वो हमसफर नहीं बन सकते जो सफर शुरू होने से पहले ही खत्म होगी है अम्मी जान उसमें कौन किसका हम सफर बन सकता है अलविदा कहने के लिए मिलना चाहते है चल्दी आजाना आओ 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 आओना क्या बात है अपने धर्म की और अपने संगीत की खसम एक बादा करेंगे आप मुझसे कहो अगर उजे खोना पड़ा तो भी शराब को नहीं अपनाएंगे आप इसमें कसम खाने की क्या जरूरत है तुम्हें खोने के बाद तो कुछ भी अपनाने लैक नहीं रहूँगा मैं आप मेरी मजबूरियों को समझना नहीं चाहते है या उन्हें मजबूरियों मानना नहीं चाहते है समझने या मानने से पहले जानना चाहता हूं पताओ तो तुम्हारी मजबूरियों हैं क्या मैं और थूँ मुसल्मान हूं मेरी मादिल की मरीज है मेरे सर पर बाप का साया नहीं है मैं अपने मर्जी से अपने चाहने से कुछ भी नहीं कर सकती हूं इम्मत क्यों हारती हो कोई न कोई रास्ता निकल ही आएगा आप क्यूं मेरे बेबसी का इम्तहान लेना चाहते हैं हमारे एक होने का कोई रास्ता नहीं है मैं अपने इर्दृत की दिवारों को नहीं किरा सकती खुदा के लिए आप यहां से चले जाएए कहां से जाने के लिंदे है कहाँ हो इस शहर से इस मक Авे जायूं से या अपने दिल से आप यहां से चले जाएए दिल को मैं संभाल लूँगी मुझे विश्वास हो जाने दो कि तुम सच में संभल जाओवी कैसे ऑज़गी? आप यहां रहेंगे तो अपने आपको संभालना और भी मुश्किल होगा मेरे लिए जो बात मेरे लिए नामुम्किन है उसे अगर मेरी मौजूद्गी तुम्हारे लिए भी नामुम्किन बना सकती है तो मैं हर्गेज नहीं जाओंगा इतनी खुद्गर्द और संग दिल है आप मौत के मुझे वापस लाई हो तुम जिंदगी हो मेरे आसानी से नहीं छोड़ूगा मैं आपके जिंदगी नहीं हूँ मेरे आपसे किसर किसम का कोई रिष्टा नहीं है मुझे भूल जाए कि अविद्गेज अविद्गेज चाहिए पर है और तो अविद्गेज अविद्गेज आपकेश़ आपको अब लगाफ़ूगा तुम्हारे पेट के दर्द कैसा है मेरे पेट में नहीं मेरे सर में बढ़ दे, डॉक्टर ताप डॉक्साइब ये क्या दवा देदी आपने मुझे जुलाब लगे में बुखार की गोली देदी ओ, I'm sorry, ठेरो अरे, आप तो ऐसे चौकी जैसे कुछ चोरी पकड़ी गई हो रह्मान साब, आपको जब भी मुझे से बात करनी हो, सिर्फ मतलब की बात किया कीजिए कहिए मैं राद के शो की तीन टिक्टें लाया हूँ फुपी जान चलने के लिए तयार है चाहती है आप भी चलें तो अच्छा है अच्छा ही हो मेरे लिए रहाला, क्या हो गया है तो इसमें से कौन से बात है इसमें सिर्फ इतनी से बात है मीज़ा आप तो चाहा जैसा चाहा मैंनी किया आइंदा भी करूँगी चाहा उसे मेरे ख़ौईश हो या नहो अकर जाने के सबस्क्र करें तो मुझे उपर से बलवा लिए देगा रहपान मैं नहीं जा पाऊंगे आई आई पंडीज आई इध मुभारक इध मुभारक जा मुझेट इध मुभारक बुसरफटी इध मुभारक आई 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 इध मुभारक शुक्रीपर शुक्रीए रहाना पंडीज कैसा है थिक बाद थिक बाद कर दो कि झाल कर दो कर दो पत्त स्थान है ले होती है झाल-टार पोड़न में खूले से रखका फिले, नार ठाल-ख़ें पूले, हिले पुछने से रहला कि अ तार देटा यहार्पप पूले, यहार जाम-टार प्रोले, तार रहला कि वजने से इसे दोपिता, चमाई है, तो फिले से घ्टादिय। झाल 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 सुनीय? येस्! ये कुराण चरीद दिजिसे शो? क्या हुरी दापने? तुम क्या हुरी दापने? सुन्य? एक बगवाद गीदा वीदी? आप अपने धर्म को बहुत मानते हैं ना? मैं सभी धर्मों को मानता हूँ मैंने आज पहली मर्दबा अपनी अम्मी जान से छूट बोला उसके क्या सजा है आपने धर्मे? छूट बोलने की सभी धर्मों में एक ही सजा होगी क्या जूट बोला तुम्हें? अम्मी जान से ये कहकर कि मैं एक मरीज को देखने जा रही हूँ आप के साथ चलियाई ये जूट कहां से हुआ? मरीज तुम्हे हूँ ये? अब ये फैसला करना मुश्किल है कि हम दुनों में से मरीज कोने? और डाप्टर कॉन? मेरा खाल है हम दुनी मरीज हैं और इलाज तुम्हारी अम्मी जान के हाथ में है अब जान की मौत के वक्त मैंने उन से कस्म खाकर वादा किया था कि जब तक अम्मी जान जिन्दा रहेंगी मैं उनकी सही, बलत, जायज, नाजायज, हर बात मानूंगी मानती रही, मानना चाहती हूँ दुनिया के सभी लोग शायब तुम्हें बहुत ही नेक, शरीफ, और फर्माबरदार बेटी कहेंगे लेकिन मैं तुम्हें बेवकूफ कहूंगा क्यों? देखो रहाना, कोई भी इंसान जिसको तुम बहुत प्यार करती हो, जिसके तुम बहुत इज़त करती हो उसकी कोई भी बात इस प्यार और इज़त के वज़े से मान लेना जहालत है क्योंकि सोबातों में से हो सकता है नियानुमे बाते तुम्हारे लिए फायदे मंद हो अच्छी हों सही हो लेकिन एक बात भी अगर गलत निकल आई तो जिन्दगी भर रोना पड़ेगा क्या कहा तुमने नहीं करोगे तुमारी हिम्मत का इसे हुई मारी बात को ठोकराने की इस घर में वही होगा जो मैं कहूंगा चाहूंगा और करूंगा समझें मुझ पर बीच चुकी है इसलिए कह रहा हूं जिस जहन्नम से तुम मुझे वापस लाई हो वहां में इसलिए पहुचा था मेरे पिताजी जिनकी हर बात में गर्दन चुका कर मान लिया करता था उनका एक फैसला मेरे हक में खलस साबित हुआ था मेरी अम्मी जान दिल की मरीज है मैं बगावत नहीं कर पाऊंगी बगावत करनी ही पड़ेगी ऐसा कुम सोचती हो नहीं कर सकी तो शायद आपको खोना पड़े ऐसा कोई रिष्टा नहीं है जिसमें जार धर्म खांदान स्टेटस नाम कुछ भी ना पुचा जाए अब दो रिष्टा है मेरा तुम्हारा मगर इस रिष्टे को हम दोनों ही मानते हैं समाज नहीं मानता और चुंकि हमें समाज में रहना है इसलिए हमें किसी ऐसे रिष्टे में भी बनना होगा जिसे समाज बनता हो वो रिष्टा वो रिष्टा है शाथी प्रहुब लेफी भी लेफी लेफी पुर्णटर शेफीज बुर्णब लेफीज देया झाउब लेफीजू तोनी भाएं, तोनी भाएं कैसे हर तरफ आग है दामन को बचाएं कैसे हर तरफ आग है दामन को बचाएं कैसे रस्मे उलपत को नी भाएं दिल की राहों में उठाते हैं जो दुनिया आले कोई कहते के वो दीवार गिराएं कैसे हैं कोई कहते के वो दीवार गिराएं कैसे रस्मे उलपत को नी भाएं दर्दों में दूबे हुए लग में हजारों है मगर साज दिल तूप गया हो तो सुनाएं कैसे हैं दिल तूप गया हो तो सुनाएं कैसे रस्मे उलपत को नी भाएं बुझ हो ता जो गमों का तुझा भी लेते बुझ हो ता जो गमों का तुझा भी लेते जिंदगी पोज बनी हो तो उठाएं कैसे रस्मे उलपत को नी भाएं तो निवाए तैसे रस्मे मुलकर तो निवाए आज जिवाए चराइब देर घुनास एक्सपेशन चीनलेने से क्या दर्द कम हो जाएगा, या मिट जाएगा जिस दर्द का इजहार किसी का जीना मुश्किल कर दे, उसे क्यों जाहिर करते है आप मैं बेबसी कबूल करने के लिए तयार नहीं हो रहा ना और मैं इतनी बेबस और मजबूर हूँ, कि मर जाना पसंद करूंगी, लेकिन अपनी मा की मर्जी के खिलाफ कुछ नहीं करूंगी तुम्हारी मा, तुम्हारा मजभब, क्या तुम्हारे प्यार को नहीं जानते? प्यार इंसान में किया है मैं उसी से पूछता हूँ जिसने प्यार किया है क्या तूटे हुए दिल को फिर से तोड़ने के लिए जोड़ा था? मैं आपसे हाथ जोड़के लगजा करती हूँ, आप लिएसे चले जाएए इस दुनिया में रहाना ही एक औरत नहीं है रहाने ही एक औरत है जो मेरी दुनिया है और इस दुनिया में आग लगाने का किसी को कोई हक नहीं है अपनी जाती खुशी और सुख के लिए मां को दुख पहुचाना, मंजब से बगावत करना क्या ये खुदगर्जी नहीं होगी? और किसी परिंदे के पर काट देने के बाद उसे तड़पने की इजाज़त ना देना उड़ जाने का हुकम करना क्या ये खुदगर्जी नहीं है? खुदा के लिए इसाम मुझ पर मत लगाई है ये हालत तो मेरी है पर कट चुके हैं तड़प नहीं सकती तुम्हारे मन में तुम्हारी आत्मा में तुम्हारी जिसम के रोएं रोएं में मैं बस चुका हूँ हाँ हाँ ये सच है तो तुम कैसे किसी और के हो जाओगी मैं उस रिहाना का कला खोड़ दूगी जिसमें आप बसे हूए मार डालूंगी उससे जो आपकी है इससे अच्छा है मुझे मार डालूंगी मुझे अगर अपनी मा में और आप में किसी एक को चुनना है तो मैं अपनी मा को चुनूंगी इससे आप मरें मैं मरूं जहे सारी दुनिया मर जाए ये धोका है तो है फरेब है तु है मैं जो चाहती हूँ, तुम करती हूँ, जो कहती हूँ, मानती हूँ इसलिए ना, कि मैं तुम्हारी मा हूँ मा होने की क्या इतनी बड़े सजा दोगी मुझे, कि मैं जो चाहूँ, तुम करती जाओगी, और तुम जो चाहती हूँ, कभी बताओगी नहीं कैसे बताओ, मिजान, आपके और मेरी चाहत में जमीन असमान का फर्क है तो क्या हो बेटी, अगर तुम्हारा फर्स मेरी बात मानना है, तो क्या, मेरा कोई फर्स नहीं तुम्हारी तरफ, कभी मुझे भी अपना फर्स पुरा करने का मौका दो बेटी अम्मी जान, किसी दूसरे मज़ब में शादी की बात सोचना, क्या गुना होगा? अगर कहूं, होगा तो और किसी इनसान को दिल से अपना किसी और से शादी करना भी गुना होगा अगर पहले बात को गुना तस्लिम कर लिया जाए, तो दूसरी उससे भी बड़ा गुना होगा इन में से एक गुना तो करना ही होगा ना पहले में शाद आपके खुशी नहीं हो, और दूसरी मेरी खुशी नहीं होगा साब, साब, यह अपनो पंडित थ है इसको शादी बनाने का साब, इसको घर जाने का छुटी दो ना आप ? जूँ ! मिल गया छुटी दर को ! शाब, घर जामार मा का खात आई वाँ, उक्रामे लिखा लबाँ ! तु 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 असादी जाए उतु जरी की चुटी जाएं। है ज़दी जाए। पेटी, तुमने अपनी माँ और अपने मजब दोडों को गलत समझा है सच्चा प्यार अंधा होता है वो मजब के उसलों को नहीं मानता मनता की नसेतों को नहीं सुनता बेटी वो सोश समझ कर नहीं किया जाता हो जाता है ऐसे प्यार का हो ना भू नहीं हो सकती जून मैं हो सकता तो प्र क्या बतकिसमती है? भगावत है? नहीं बेटी, खुछ रिस्मती है सचे प्यार से भरे होए दिल का नाम चन्नत है अम्मी जान, सच्छा प्यार जिस दिल में है बेटी, वो दिल, तुनिया के तमाम मज़बं से ज़्यादा पाग है, और कोई भी सच्छा मज़ब, प्यार के रास्ते के रुकावत नहीं बनता, मंता दो दिलों की बीच की दीवार का नाम नहीं है, अब तो कोई उल्चन नहीं है, अम्मी जान, उल्चन है बेटी, मज़ब का भी एक रंग है, प्यार के रंग में दो इंसान रंगते हैं, और मज़ब के रंग में बहुत से इंसान रगे हुए है, तो एक होने वाले इंसानों का, एक रंग होना बहुत जरूरी है बेटी, मैं स कोई बे ऐसा मकान, जिसके दीवाद, खिड़कियां, दर्वाजे, परदे एक रंगे हो, अगर उसमें कोई दूसरे रंग की चीज आ गई, तो अच्छा नहीं लगेगा ना, इसलिए यही बेटर है, कि कोई दूसरे रंग की चीज, उस मकान में लाने से पहले, उसका रंग ब झाल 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 अरे तुम मैंने आज तक जो कुछ भी आपसे कहा सारे अलफाद वापस लेती है क्यों और कुछ करना है क्या नहीं मुझे माफ़ पर दीजे मांगे भी तुम माफ़ी मिल जाएगी तो कुछ और मांगने की हिम्मत कर सकोंगी रहाना जिसका जखम भी तुम हो मरहम भी तुम हो दर्ब भी तुम हो और दवा भी तुम हो एक बात पूछो पूछो अगर मैं आपसे शादी करूँ तो क्या आप मुझे मसा पतरने के लिए कहेंगे हर्गिस नहीं हिंदू धर्म एक मुसल्मान औरत को जन्नी के रूप में खुबूल करेगा रहाना जन्नी का कोई धर्म नहीं होता वो इंसान है और जो जन्न लेता है वो भी इंसान है यह हकेकत है रहाना और जो धर्म इस हकेकत को मानने से इंकार करेगा मैं उसे नहीं मानूँगा तो क्या मुसल्मान हो जाएंगे? ना मानने से मेना मतलब यह नहीं कि मैं हिंदू नहीं रहुए। मैं धर्म नहीं छोड़ोंगा, धर्म के ठेकेदारों के सामने सर जुखाने से इंकार कर दूँगा अगर आप हिंदू रहेंगे और में मुसल्मान तो अलाद में सब क्या होगा बाप हिंदू, मा मुसल्मान और अलाद इंसान आदाप फुपी जान फुपी जान, अगर आप बुरा ना माने ते एक बात कहूं कहो रहाना का सामने वाले मकान में आना जाना अच्छा नहीं क्यों? लोग तरह तरह की बातें करने लग गए है तुम्हारा क्या मतलब है? मुझे अपनी बेटी से जादा लोगों के बातों पर भरोसा करना चाहिए नहीं, मेरे ये मतलब नहीं है आप अपनी बेटी पर भरोसा कीजिए लेकिन उस आदमी पर मत कीजिएगा वो शादी शुदा है क्या? जी मजहब बदलने की बात सोचना या कहना बचपना है रहाना क्यों? तुम इंसान हो बदलकर कुछ और तो नहीं बन सकती और इंसान होना है सबसे बड़ा मजहब है सबसे बड़ा धर्म है समझें? रहाना तुमने उसे कहा क्या मजह बदलने के लिए नहीं क्यों? कोशिश के बावजूत भी नहीं कह पाए मगर क्यों? क्या तुम्हें खुद अपने मजब पर इतमाद नहीं रहा? नहीं नहीं, अम्मी जान ये बात नहीं लेकिन किसी भी कपड़े पहने हुए इंसान को अगर दूसरे कपड़े पहनने के लिए कहा जाए तो उससे ये कहना होगा कि जो कपड़े तुमने पहन रखे हैं उससे ये कपड़े जयाद आच्छे हैं और ये कहना बहुत मुश्किल है क्योंकि मजब तो सभी अच्छी और फिर लिबास की इस तबदिली के बीच जो नंगा पन है वो अच्छा नहीं लग रहा है मजब लिबास नहीं है बेटी मजब लिबास ही तो है बीजान जिसम कने रोगा और चलो अच्छा ही हुआ तुमने नहीं कहा आप कहने की कोई जरूरत नहीं क्यों जिस आदमी के साथ तुमने शादी करने का फैसला कर लिया था उसके जिन्दगी के आगे पीछे के कुछ हाला भी जानती हो तो आगे मैं हो मीजान पीछे का मुझे पता नहीं हो सकता है पीछे को ऐसी बात हो जिसके वक्त पर पताने चलने से तुम्हारी जिन की बर्बाद हो जाए मैंने सुना है या आदमी शादी शुदा है क्या नहीं नहीं यह नहीं हो सकता नहीं हो सकता और नहीं है इसमें बहुत फर्क है देती नहीं नहीं जूट है मीजान तुम किसे तसलिय दे रहे मुझे तुम्हारे यकेन के बुनियाद क्या है प्यार क्या हक्याम प्यार लेकिन बेटी यहां उस यकंग के जरूरत है जिसकी बुनियाद हक्याद हो आज के बाद जो भी कदम उठा इस हकीकत की बात याद रख के उठाना मेरी शादी नहीं हुई कहूँगा तो जूट होगा और अगर मैं शादी शुदा हूँ कहूँगा तो भी जूट होगा जूट नहीं, मुझे सच बताई ये बात क्या है सच बात तब तक तुम्हारे समझ में नहीं आएगी रिहाना जब तक तुम ये ना समझ लो कि शादी का सही मतलब क्या है सही मकसब क्या है अगर किसी मौलवी, पादरी या पंडित के सामने कस्में खाकर एक दूसरे के साथ रहने का वादा करना शादी है तो मैं शादी शुदा हूँ और अगर आग के गिर्द फेरे लेकर कुछ रस्में पूरी करने का नाम शादी है तो मैं शादी शुदा हूँ लेकिन अगर शादी का मतलब दो इंसानों के दिलों में एक दूसरे के लिए प्यार है एक दूसरी को जानना, समझना और फिर और फिर एक होना है तो में शादी सिर्फ तुम से हुई है हरेहना सिर्फ तुमसे हो सकती है आपके इंखलसरानाबातों से में तसलीट हो गए वेकिन अम्यजान के नहीं होगी आप पताईए नब आप किया है मैं अपने पिताजी की हर अच्छी बुरी बात को इतने ही अदब से मानता था जितने अदब से तुम अपनी मा की बात पांगती हो पिताजी ने मेरी शादी मेरी मर्जी के खिलाथ जबरदस्ती एक ऐसी लड़की से कर दी जो बहुत हमुचे और रईस खांडानी वो सिग्रेट पीती थी शराब भी पीती थी एक ही वक्त में कई लोगों के साथ फ्लेट करती थी पिताजी को जब असलियत का पता चला तो वो यह बर्दाश्ट नहीं करते और चल बसे पिताजी की मौत मेरी जिन्दगी का पहला गम था वह कहां तो फिर क्या भाग गई हां अपने बहुत से यारों में से किसी एक के साथ भाग गई मैंने सब कुछ बर्दाश्ट कर लिया लेकिन मेरी दीवी का किसी और के साथ भाग जाना मुझे बर्दाश्ट नहीं थी यही कॉम्प्लेक्स मुझे उस चहुंग में ले गया था जहां से तुम मुझे वापस लाई हो इसमें एक भी बात गलत नहीं है एक भी बात छूट है यहाना कि वो शादी शुदा है तुम बोलती क्यों नहीं क्या वो शादी शुदा है नहीं तो फिर उससे बात करके फैसला कर लो फिक्र मत कीजा अमी जान मैं कल तक सब फैसला कर लोगी अब आफ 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 है कि अब अब कि अब किप्यार करते हैं मुझे प्यार को ना पजा सकता है तोला जा सकता है अगर ना अपने तोरनी के जरत पर जाये तो तो फिर सारे दुनिया एक तरफ और तो नहीं तरफ मुझे पाने के लिए आपको बहुत कुछ खोना पड़ेगा मसलन तुम के चाहती हूँ मैं तो चाहना तब शुरू करूँगी जब अमीजा मेरे लिए चाहना छोओ देंगी रिहाना हर इंसान के दो मज़भ होते हैं एक इंसानियत और दूसरे जात और दुनिया की जितनी भी जाते हैं मजभभ हैं उन सब के बुनियाद हैं इंसानियत जिसके अंदर इंसानियत है उसके अंदर दुनिया के तमाम मजभभ हैं कोई बदलेगा क्या काश ये बात मेरी अम्मी जान के समझ में आ जाते क्वें ऐसी बात भेज़ने इस दुनिया में कोई भी हिंसान इसा नहीं है जिसे समझा या समझाया नहीं जा सकता तो क्या अब आमे जान को समझाने से पहले मैं तुम्हें समझाना जाता हूँ क्या यही कि तुम्हारी और मेरी शादी मेरी और तुम्हारी अम्मी जान के समस्या है इसके लिए तुम खामखा परिशान मत हो मैं तुम्हारी अम्मी जान से मिलूंगा हम दोनों मिलकर इस समस्या का कोई ना कोई हल घंग मिकालेंगे इस समस्य का हल है, आई ये शून है, आज के इंसाम के पास हर समस्य का हल है, और सच पुछो तुरहना, हर समस्य का एक हल है, क्या? प्यार, क्या? प्यार आपकी बाते करेया, अपना अपसा ना कहे, आपकी बाते करेया, अपना अपसा ना कहे, होश में दोनों नहीं है, किसको दीवाना कहे, होश में दोनों नहीं है, किसको दीवाना पहें आके बाते करें आपकी बाहों में आके खिल उठी है जिल्दगी इन बहारों को भला हम किसका नजराना कहें इन बहारों को भला हम किसका नजराना कहें आपकी बाते करें राज उल्पत जिल्दगी भर राज रहना चाहिए आखो ही आखो में खामोश अपसा ना कहें आखो ही आखो में खामोश अपसा ना कहें पाकी बाते करें दिल के हाथों लुटे के हमने कर लिया ये पैसला जिल के हाथों लुटे के हमने कर लिया ये पैसला आपको अपना कहें और दिल को बेगाना कहें आपको अपना कहें और दिल को बेगाना कहें आपकी बाते करें ये अपना पसाना कहें भोश में दोनों नहीं हैं किसको दीवाना कहें आपकी बाते करें किसम आपको और दो जालों रदिल झ linguistic बात agenda Bible ng 자也 करें किसम लिवाना कहें ये डिया ये किसम kalo बेहते करें लिवाना कहें मुटेक झाल झाल गवज कि एकड़ करो जिसे तुम करते यह वज करते अड़ा कर दो कर दो अब मिजान नहीं है भीबी जी कोई गई है उनको दिल का दौरा पड़ा हॉस्पिटेटल ले लेजिए अब मुझे तारा जी लिनाता है इस इस पर दिल की तारा जी लिनाता है तुम्हें साथ रू, जल्दी अच्छा में जाए अम्मी जान, अम्मी जान रहाना मैंने कहा था अगर वो अपना मसा पदल ले तो उससे तुम्हारी शादी हो सकती है लेकिन बेटी उस इंसान पर कैसे एकिन किया जा सकता है जो अपने धर्म इमान को छोड़ दे क्या पता कल शादी करने के बाद वो तुम्हें भी छोड़ दे बेटी अगर वो मसा पदलने को राजी हो जाए तो मेरा यही कहना है कि तुम तुम उससे शादे मत करना बेटी तुम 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 कि वेली को तुम क्यब दाम तुम तुम कर दो कर दो कर दो